दोस्तों Falcon and the Winter Soldier के एंड होने के बाद ऑडियंस को दो टाइप की खुशी मिली थी। पहली तो ये कि यहाँ पे सैम विल्सन की एक सोलो मूवी आ रही है captain america 4 के नाम से, और दूसरी क्रिस इवंस की एक अलग मूवी आएगी। क्योंकि दोस्तों ये जो टीवी सीरीज है इसकी स्टोरी अभी एंड नहीं हुई है। चाहे हम लोग बात करें शैरन कार्टर की या हम लोग बात करें बैरन जीमो की, अभी सबकी कहानी में कुछ और आगे के सीन बाकी हैं जो कि आगे हम लोग को पता भी चलेगा। लेकिन आज के वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि यहाँ पे स्पाइडरमैन का कैमियो कैसे हो सकता है captain america 4 में, और यहाँ पे इस मूवी में असली विलन कौन है जो कि काफ़ी यूनिक है। दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए कि अगर आपको ऑप्शन मिले या आप बकी बार्न्स को देख सकते हैं captain america 4 में सैम विल्सन के साथ या फिर स्पाइडरमैन को, तो आप किसे देखना पसंद करेंगे। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि स्पाइडरमैन यहाँ पे क्यों आ रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो मूवी होगी spiderman no way home के बाद आएगी और अभी तक हम लोग को नहीं पता उस मूवी में क्या होने वाला है। यानी अभी हम लोग जैसे देख रहे हैं हर एक मूवी के बाद पीटर पार्कर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती जा रही है। ऊपर से दोस्तों अब यहाँ पे हम लोग को नए सुपर हीरो को जरूरत पड़ी है जो कि बाकी सुपर हीरो का मेंटल ले रहे हैं। यहाँ पे स्पाइडरमैन 2 में ये भी कहा गया था कि वो पीटर पार्कर अगला आयरन मैन नहीं बन सकता, इसलिए उसने गलती से मिस्टीरियो को एडिट ग्लासेस दे दिए थे। लेकिन अब सब चीज़ें बदल गई है। यहाँ पे सैम विल्सन भी अगले captain america बन गए हैं, तो यहाँ पे उनके जो मिशन होंगे वो किसी एक सिटी में नहीं होंगे, बल्कि वो अलग जगह अलग कंट्री में घूमेंगे जरूर। इसी बीच कोई ना कोई ऐसा मिशन आएगा जहाँ पे वो अकेले पड़ जाएंगे और अचानक उन्हें बचाने आ जाएगा स्पाइडरमैन। जी हाँ दोस्तों, अगर ऐसा हो गया तो ये स्टोरी कितनी औसम लगेगी। हाँ, भले पीटर पार्कर का केमियो ज़्यादा नहीं हो, हो सकता है इसका केमियो उतना ही हो जितना कि captain america सिविल वॉर में था, लेकिन फिर भी आने से तो हाइप बढ़ जाएगी ना। अब यहाँ पे बहुत लोग सोचेंगे इससे क्या होगा, तो दोस्तों इससे हम लोग समझ सकेंगे कि आगे जाके न्यू एवेंजर्स मूवी कैसे बिल्ड होगी, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को नया captain america मिल गया है, स्पाइडरमैन है। लेकिन दोस्तों आप लोग को पता होगा कि एवेंजर्स टीम में एक चीज़ तो कॉमन रहती है, उनके पास एक लीडर होता है जो उनको गाइड करता है कि कैसे काम करना है। इसका जवाब हम लोग को एवेंजर्स पार्ट 1 में मिला था, एज ऑफ अल्ट्रॉन में मिला था। हाँ, इन्फिनिटी वॉर में स्टीव रॉजर्स अलग हो गए थे, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे को गाइड जरूर करते थे। यानी दोस्तों जो इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सैम विल्सन ने ले ली है। अगर यहाँ पे एवेंजर्स टीम बनती है तो मेरे हिसाब से कुछ समय के लिए सैम विल्सन इस टीम को लीड करेगा। अब आप लोग सोचेंगे ऐसा कैसे हो सकता है, उसके पास कोई सुपर पावर नहीं है। तो हो सकता है दोस्तों आगे जाके captain america 4 में ये भी कहा जा रहा है कि गलती से सैम विल्सन को सुपर सोल्जर सीरम आ जाएगा और जिसकी वजह से उसके पास सुपर पावर्स आ सकती है। क्योंकि दोस्तों अगर हम लोग बात करें शैरन कार्टर की, तो शैरन कार्टर की क्या इंटेंशन है अभी तक हम लोग को नहीं पता चला है, और बैरन जीमो भी कभी ना कभी तो जेल से बाहर आ सकता है। ऊपर से दोस्तों बकी बार्न्स भी अभी वहीं पे है। इसका मतलब ये है कि जो सुपर सोल्जर की कहानी है वो कभी खत्म नहीं हो सकती है, क्योंकि जैसे Captain America the First Avenger में हम लोग देखे थे, स्टीव रॉजर्स जो टेस्ट हुआ था उसके बाद सुपर सोल्जर डिस्ट्रॉय हो गया था, लेकिन फिर अचानक से बकी बार्न्स को भी लग गया। उसके कई समय बाद एक साइंटिस्ट ने एक ऐसा एडवांस सुपर सोल्जर सीरम बनाया जो बॉडी में एनहांसमेंट नहीं करता था, लेकिन पावर एग्जैक्टली वही रहती थी। लगा था फ्लैग स्मैशर को। अब आप लोग समझ सकते हैं कि सुपर सोल्जर सीरम का लेवल कितना अपग्रेड हो रहा है। क्या पता सैम विल्सन को इससे भी बेटर कोई सीरम लग जाए जिसके बाद उसके पास अच्छी कैप्टन अमेरिका की पावर आ जाए। लेकिन दोस्तों सैम विल्सन ने पहले कहा है कि वो कभी सुपर सोल्जर सीरम लेगा नहीं, तो ये काम दोस्तों गलती से ही होगा, यानी सैम विल्सन जानबूझ के किसी एक्सपेरिमेंट में जाएगा नहीं, ना वो किसी चीज़ का पार्ट बनेगा। लेकिन दोस्तों इसके अलावा चलिए हम लोग समझ लेते हैं कि इस मूवी में विलन कौन होगा। आप लोग को पता है यहाँ पे कैप्टन अमेरिका में हाइड्रा का कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है और हाइड्रा की शुरुआत किसने की थी। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, रेड स्कल ने। अब यहाँ पे रेड स्कल तो कैप्टन अमेरिका फर्स्ट एवेंजर में गायब हो गया, फिर वो हम लोग को दिखाई दिया एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में, जहाँ पे वो लोगों को गाइड करता है कि सोल स्टोन को कैसे हासिल किया जाए। लेकिन दोस्तों जैसे सोल स्टोन वहाँ से चला जाता है, क्या वो आज़ाद हो जाता है, इसके बारे में कुछ रिवील नहीं हुआ है। लेकिन हाँ दोस्तों, कैप्टन अमेरिका 4 में उसके आने की पॉसिबिलिटी है क्योंकि हाइड्रा अभी खत्म नहीं हुआ है। लेकिन अब आप लोग सोचेंगे इससे बेटर ऑप्शन क्या हो सकता है जिससे ऑडियंस को और मज़ा आए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, रेड स्कल की एक डॉटर भी है जिसका नाम है सिन। अब यहाँ पे अगर वो सुपर विलन बनती है तो बात कुछ और होगी, क्योंकि उसके पास एक एसगार्डियन वेपन भी आ जाता है और वो बन जाती है गॉड ऑफ विंटर। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ये बात सुन के काफ़ी कंफ्यूज हो रहे होंगे, तो चलिए मैं इसको शुरू से समझाता हूँ आपको। यहाँ पर असल में क्या होता है, 1942 में रेड स्कल एक रिचुअल करता है जिसकी वजह से वो कोई एसगार्डियन हैमर को अर्थ पे ले आता है। अब दोस्तों ये जो हैमर होता है ये गॉडेसेस का होता है जिसका नाम होता है सकादी। अब दोस्तों असल में होता क्या है, रेड स्कल हैमर तो ले आता है लेकिन उसे उठा नहीं पाता है क्योंकि उसके लिए वर्दी नहीं था। लेकिन कई समय बीत जाते हैं और अचानक रेड स्कल की डॉटर प्रेजेंट टाइमलाइन में वो हैमर पता कर लेती है और उसे उठा लेती है और उसके पास सकादी की पावर आ जाती है। अब यहाँ पे जैसे ही ये हैमर आता है, सकादी नॉर्मल ह्यूमन बीइंग से एक सुपर ह्यूमन बन जाती है, लेकिन उस पावर का गलत इस्तेमाल करती है। अब बहुत लोग सोच रहे होंगे अगर उसके इंटेंशन गलत थे तो वर्दी कैसे हो गई। तो दोस्तों इसके बारे में काफ़ी डिटेल से नहीं बताया गया है, इसके बारे में हम लोग को आगे ज़रूर पता चलेगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है, वो हैमर को यूज़ करते हुए एक सरपेंट को रिलीज़ कर देती है जो कि थॉर के लिए एक बहुत बड़ा विलन साबित होता है। यानी दोस्तों आप लोग समझ रहे हैं, कैप्टन अमेरिका 4 से फिर थॉर के आगे की मूवीज़ के पार्ट भी कनेक्टेड हो सकते हैं। इसका मतलब यह है दोस्तों कि इस लेवल के विलन से अगर सैम विल्सन को फाइट करनी है तो कैसे करेगा। इसके अलावा अगर उसके साथ स्पाइडरमैन भी आ जाए कुछ वक्त के लिए तो मूवी में बात बन जाएगी। दोस्तों क्या आप लोग जानते हैं कुछ समय के लिए सैम विल्सन की नई लव इंटरेस्ट कौन बनती है? उसका नाम रहता है जेन फॉस्टर, जब वो फीमेल थॉर होती है। यानी दोस्तों अगर यहाँ पे थॉर 4 के बाद कैप्टन अमेरिका 4 आ रही है और फीमेल थॉर हम लोग को ऑलरेडी मिल जाएगी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में, तो यहाँ पे सकादी और फीमेल थॉर के बीच में एक फाइट हो सकती है। और ये बात दोस्तों मुझे थोड़ी लॉजिकल भी लग रही है। यानी दोस्तों अगर हम लोग कैप्टन अमेरिका 4 को ध्यान से देखें तो उनकी टीम में हम लोग को दिखाई दे सकते हैं सैम विल्सन, उसके बाद स्पाइडरमैन और जेन फॉस्टर। क्या पता बकी बार्न्स भी आ जाए अपने व्हाइट वुल्फ के कॉस्ट्यूम में तो कितना औसम लगेगा। यानी दोस्तों ये एक तरह की अलग ही सुपर हीरो की टीम होगी और बाद में जाके ये न्यू एवेंजर्स को बना लेगी। अब दोस्तों आप लोग सोचेंगे डॉक्टर स्ट्रेंज भी तो न्यू एवेंजर्स को बिल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों डॉक्टर स्ट्रेंज का जो मोटिव है ये इससे हायर लेवल का है, यानी वो डायमेंशन को बचाते हैं और अर्थ को देखते हैं उसकी रियलिटी ठीक है कि नहीं। और यहाँ पे अगर अर्थ पे न्यू एवेंजर्स की टीम बननी है और पहले के लोकल सुपर हीरो को इंट्रोड्यूस करना है जो कि पहले से अर्थ पे बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे सैम विल्सन ही सही रहेगा।
और बाद में जाके डॉक्टर स्ट्रेंज अगर कोई कॉस्मिक एंटिटी आती है जैसे कि गैलेक्टस, तो उस टीम को लीड कर सकते हैं। यहाँ पे थॉर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है कि यहाँ पे स्टोरी लाइन कैसी है। क्योंकि दोस्तों मैं समझ सकता हूँ फेज़ फोर के एंड होते ही और फेज़ फाइव की शुरुआत में ऑडियंस एक ऐसी एवेंजर मूवी का वेट करी है जो कि एंड गेम लेवल के बराबर की हो। तो दोस्तों ये सब तभी होगा जब नए सुपर हीरो आ जाएंगे, उनकी बैक स्टोरी हम लोग समझ लेंगे, कोई नया सुपर विलन आ जाएगा जिसको डिफीट करने के लिए सबको एक साथ कंबाइन होना पड़ेगा। और वैसे भी दोस्तों फेज़ फोर और फाइव इसलिए बना हुआ है ताकि कुछ नए सुपर हीरो आए, जैसे कि यहाँ पे हम लोग को पहली बार फैंटास्टिक फोर सिनेमैटिक यूनिवर्स में दिखाई देंगे, उसके बाद म्यूटेंट्स आएंगे। और तो ये भी कहा जा रहा है कि ब्लैक विडो मूवी में हम लोग को कोई पहला म्यूटेंट दिखाई देगा क्योंकि एक्चुअली में जाके बाकी म्यूटेंट से भी कनेक्टेड रहेगा। और यहाँ पे अगर एक्चुअली में टचाला जिंदा होते तो यहाँ पे स्टॉर्म का आना तो ब्लैक पैंथर टू में पक्का था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब देखिए स्टॉर्म कैसे आती है, क्योंकि कहा जा रहा है वो भी वकांडा से बिलोंग करती थी। आगे जाके दोस्तों आप लोग को तो पता है सिनेमैटिक यूनिवर्स में सब कुछ एक दूसरे से कनेक्टेड है। इसके अलावा दोस्तों चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कुछ और नए अपडेट की। यहाँ पे ये खबर आ रही है कि what if की टीवी सीरीज जो आ रही है वो छः अगस्त को आ रही है, यानी इसका मतलब ये है कि हम लोग को इस रिलीज से पहले बहुत जल्दी एक मेन ट्रेलर भी दिखाई देने वाला है। ये बताएगा कि इस टीवी सीरीज में एग्जैक्टली और क्या नया होने वाला है। और यहाँ पे आप लोग तो जानते हैं कि हॉकाई की टीवी सीरीज भी खत्म हो गई फिल्मिंग, अब यहाँ पे उसमें एक कैरेक्टर है जिसका नाम एको है, आगे जाके उसकी भी सीरीज आएगी। दोस्तों उसके बारे में हम लोग किसी और दिन काफ़ी डिटेल में बात करेंगे, उसकी स्टोरी को समझेंगे, उसकी पावर्स क्या ये भी जानेंगे। और एंड में मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि थॉर फोर तो आने वाली है, captain america 4 अनाउंस हो गई है, इसका मतलब यह है कि आयरन मैन भी बहुत जल्दी अनाउंस होगी। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी इस मूवी से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज़ जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइए।